हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आप सबका हमारे चैनल Dabbler Cinema में स्वागत है। कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। आइए जानते हैं आज के वीडियो के बारे में। sunny deol ameesha patel की गदर 1 और gadar 2 के बाद अब दर्शक इसके तीसरे भाग का बेताबी से इंतजार कर रहे हैं। वहीं सनी भी इस फिल्म को करने के लिए काफी उत्साहित दिख रहे हैं। इसी बीच खबर है कि इसको दर्शकों के बीच पहुंचाने के लिए अनिल शर्मा ज्यादा देरी नहीं करेंगे। sunny deol एक बार फिर से तारा सिंह बनकर दर्शकों पर छा जाने को तैयार हैं। gadar 2 की बम्पर सफलता को देखते हुए इस फिल्म के मेकर्स इसके तीसरे पार्ट में ज्यादा देरी नहीं करने का फैसला किया है। इसके अलावा हाल ही में मीडिया रिपोर्ट्स में gadar 3 की रिलीज डेट का भी खुलासा कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि ये फिल्म की रिलीज डेट 15 अगस्त 2025 रखी गई है। हालांकि इसका ऑफिशियल ऐलान 2024 में हो जाएगा और काम भी तभी से शुरू कर दिया जाएगा। रिपोर्ट में ये भी दावा गया है कि gadar 3 का backdrop Banaras में, में शूट किया जाएगा। इसके साथ ही फिल्म की 14 से 15 दिनों तक वहां अलग-अलग लोकेशंस पर शूटिंग की जाएगी। रिपोर्ट के मुताबिक नवंबर से इसकी शूटिंग शुरू कर दी जाएगी। खबर ये भी कि gadar 3 में utkarsh Sharma और Simrat Kaur की कहानी को एक नए प्लॉट के साथ लाया जाएगा। फिल्म में सनी अमीषा की जोड़ी फिर कहर बरपाएगी। हालांकि इस बार विलेन की चर्चा जोरों पर है। अटकलों की माने तो मनीष वाधवा के बेटे ही विलेन बनेंगे और वो बाप का बदला लेंगे। वहीं फिल्म के एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर राणा भाटिया का कहना है कि अगले पार्ट की कहानी क्रैक हो चुकी है, ऐसे में इसको लेकर तैयारियां भी शुरू हो गई हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट करके हमें बताएं और अपना सुझाव भी दें ताकि हम आपके सुझाव पर काम कर सकें। और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।